हो जाए ये तैयार विहार में हेड मास्टर के 6000 से भी अधिक पदों पर जल्द निकलेगी भरती नमस्कार मैं दिव्वा स्वागत है आपका आज के इस वीडियो में प्रदेश में प्रधाना ध्यापकों के निक्ति की प्रकिरी आगले सब्ता से सुरू होने की खबर सामने आई है प्रधाना ध्यापक के ये पद प्रदेश के माध्यमिक और उच माध्यमिक विद्यालयों में कुल 660 पदों पर आए हैं मेरिया में चलने खबरों के मताबिक बीते ही दिनों सामाने प्रसासन विभाग को सक्षा विभाग से संबंदित पदों पर न्युक्ती के लिए अधियाच ना भेजी जा चुकी है बता दे कि योग्य अभियर्तियों को प्रधाना ध्यापक के पद पर आयोग के तरब से लिकित परिक्षा के आधार पर चैनित किया जाएगा याद होगा कि वर्स 2022 में 6421 हेड मास्टर पर बिहार लोग सेवा आयोग ने विग्यापन जारी किये थे जहां 421 योग्य अभियर्तियों को इसके विरुद प्रधाना ध्यापक पद के लिए चैन किया गया हाला कि यहां भी महद 379 अभियर्तियों ने ही योगदान दिया सिक्षा विभाग के एक उच अधिकारी द्वारा बताया गया कि राज के उच क्रमित माध्यमेक और उच माध्यमेक विध्यालेओं में प्रधाना ध्यापक के पदों पर योग्य अभियर्तियों की न्यूकती जनवरी तक कराने की उमीद है प्रधाना ध्यापक पद के लिए सरकारी और नीजी विध्यालेओं के एक चुक योग्य अभियर्तियों की सेवाओं के लिए पिछले साल ही सरते निर्धारित की गई थी जिसके मुताबिक प्रधाना ध्यापक पद के लिए बिहार सरकार के पंचायती राज संस्ता एवं अगर निकाय संस्ता के तैट माध्यमिक सिक्षक के पद पर कम से कम आठ साल की नियमित सेवा का अनुभव होना चाहिए आगे उन्होंने जानकारी देते वे बताया कि राजिस सरकार के विद्याले में उच माध्यमिक सिक्षक के पद पर कम से कम चार साल की लगातार सेवा का अनुभव आविशक रखा गया है इसके अलावे यदि कोई अभ्यरती नीजी विद्याले के सक्चक हैं तो नीजी माध्यमिक विद्याले में सक्चन कारे का 12 साल का अनुभव और नीजी उच माध्यमिक विद्याले में सक्चन कारे का अनुभव 10 साल होना आविशक रखा गय था हाला कि जो आरक्षित वर्ग थे जैसे SC, ST, EBC, BC, दिव्यांग महिला या फिर आर्थिक रूप से कमजोर उमिदवार तो हुने अंक में 5 प्रतिसत तक की छूट मिली थी जहां उनके लिए इस एक्षिनिक योगिता नियुनतम 45 प्रतिसत अंकों के साथ PG उत्तिन करना अनि सीमारे रखा गया था उस समय नियुनतम 31 वर्ज और अधिकतम 47 वर्ज आयू सीमा की मांग की गई थी और आरक्षित उम्हें द्वारों को नियमा नुसार छूट देने की बाद कही गई थी आज के लिए फिलहाल इतना ही हमारे साथ बनेने के लिए आपका धन्यवाद